हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगे जिसका नाम है दो बिल्ली और एक बंदर तो अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई तो प्लीज उसे लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए अब मैं आपको अपनी कहानी सुनाती हूँ एक बार दो बिलिया रहती थी एक दिन उन्हें एक रोटी का तुकड़ा मिला वे आपस में लड़ने लगी वे चाहती थी कि वे रोटी के तुकड़े को दो समान कर सके पर उन्हें कोई तर्कीम नहीं मिल पाई वहाँ पे तभी एक बंदर वहाँ पे आया उसने वो बहुत चलाग था उसने पूछा बिलियो से कि बिलियो तुम क्यों लड़ रही हो बिलियो ने बंदर को सारी बात बताई बंदर वहीं पर एक पराजू लाया उसने बोला लाओ मुझे ये रोटी का तुकड़ा दो मैं इसे बराबर बाट देता हूं एक परड़े की रोटी जादा थी तो बंदर ने थोड़ी सी रोटी खा मुझे डाली तो दोनों एक समान हो गई फिर बंदर ने दूसरे परड़े की थोड़ी सी तुकड़ी खा ली उसके बाद उसने दीरे दीरे करके दोनों पलड़े की रोटी खा ली वहीं पर बिल्लिया ने बोला ये तुम क्या कर रहे हो हमारी रोटी हमें वापिस करो तब थोड़ी सी रोटी बची थी पर बंदर ने वो भी चट कर लिया पर बिल्लिया तो उसका मुझ देखती रह गई बिल्लियों ने बोला ये नहीं तुम्हें हमारी रोटी वापिस करनी होगी तब ही बंदर हस्ते हस्ते चला गया और बिल्लिया ऐसे ही रह गई तो हमें इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी आपस में लड़ना नहीं चाहिए अगर आप अच्छे दोस्त हो तो हमें आपस में लड़ना नहीं चाहिए हमेशा हर चीज बात करनी चाहिए और हर चीज बात करनी चाहिए थांक यू झाल